Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं हमारा जो टॉपिक चल रहा था Rajasthan की सिंचाई परियोजना, उसके बारे में जो बचे हुए क्वेश्चन है वो आपको इसी वीडियो में मिलने वाले हैं। वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना, साथ ही इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। आज का पहला क्वेश्चन है सुमेलित करने वाला। एक तरफ बृहत परियोजना है, दूसरी तरफ जिले दिए गए हैं। सिद्धमुख परियोजना की बात करें तो सिद्धमुख परियोजना है वो हनुमानगढ़ जिले में है। उसके बाद में हम बात करें नर्मदा परियोजना की तो नर्मदा जो परियोजना है वो जालोर जिले में है। उसके बाद में ओलवा परियोजना की बात करें तो ओलवा परियोजना भरतपुर में है और जाखम परियोजना प्रतापगढ़ जिले में है। ए ऑप्शन इसका सही मिलान बताता है, ए ऑप्शन इसका सही होगा। आईजीएनपी की लिफ्ट नहरों के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असंगत है? पूर्व नाम दिया गया है, परिवर्तित नाम दिया गया है। गजनेर का परिवर्तित नाम है वो पन्नालाल बारूपाल किया गया। भेरूदान छलानी का नाम वीर तेजाजी किया गया। कोलायत डॉक्टर करणी सिंह नाम चेंज किया गया था। फलोदी जो लिफ्ट नहर है उसका नाम जय नारायण लिफ्ट नहर नहीं किया गया था। डी ऑप्शन इसका गलत है, असंगत है, सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, चौधरी कुंभाराम नहर द्वारा लाभान्वित जिला युग्म कौन सा है? चौधरी कुंभाराम नहर लाभान्वित जो जिले हैं हनुमानगढ़, झुंझुनू, चूरू, बीकानेर। ए ऑप्शन इसका सही होगा। बनास नदी पर कौन सा बांध बनाया गया है? बीसलपुर बांध है वो बनास नदी पर बनाया गया है। पीपलदा लिफ्ट सिंचाई परियोजना का संबंध किस जिले से है? पीपलदा लिफ्ट सिंचाई परियोजना का संबंध सवाईमाधोपुर जिले से है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी लिफ्ट सिंचाई परियोजना Rajasthan के किस जिले में है? सवाई माधोपुर जिले के अंतर्गत इंदिरा गांधी लिफ्ट सिंचाई योजना है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। मानसी वाकल परियोजना मुख्य उद्देश्य क्या है? मानसी वाकल परियोजना का मुख्य उद्देश्य उदयपुर शहर को पेयजल उपलब्ध कराना है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। भाखड़ा बांध को पुनरुत्थित भारत का नवीन मंदिर व एक चमत्कारी विराट वस्तु की संज्ञा किसने दी थी? जवाहरलाल नेहरू ने दी थी। सी ऑप्शन इसका सही होगा। Rajasthan में रेल नीर प्लांट की स्थापना से संबंधित कौन सा स्थान है? तो वो है सांभर, जयपुर का स्थान। ए ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर क्षेत्र में भूमि की क्षारीयता को दूर करने का उपाय क्या है? तो वो है जिप्सम एवं चूने का प्रयोग करना। बी ऑप्शन सही होगा। नांगल बांध किस नदी पर निर्मित किया गया है? तो ये सतलज नदी पर नांगल बांध बनाया गया है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। पावड़ी परियोजना किससे संबंधित है? पावड़ी परियोजना जलग्रहण विकास से संबंधित है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। भाखड़ा नहर से सर्वाधिक जल व सिंचाई सुविधा किस जिले को प्राप्त होती है? तो हनुमानगढ़ जिले को। बी ऑप्शन इसका सही होगा।
Hydrology and water management institute R I H W M कहाँ स्थापित किया गया है? तो बीकानेर जिले में। बी ऑप्शन इसका सही होगा। Rajasthan का चेरापूंजी किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। झालावाड़ को Rajasthan का चेरापूंजी कहते हैं। बी ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर से निकलने वाली शाखाओं के संबंध में गलत युग्म का चयन करना है। रावतसर शाखा हनुमानगढ़ में है, सूरतगढ़ शाखा गंगानगर में है, पुगल बीकानेर में है और शहीद बीरबल कोटा में नहीं है, ये गलत है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। Rajasthan में कुएं नलकूपों से कितनी प्रतिशत सिंचाई होती है? तो अड़सठ पॉइंट चौंसठ परसेंट Rajasthan में कुएं व नलकूपों से सिंचाई होती है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर परियोजना से मरु क्षेत्र को क्या लाभ होता है? तो सिंचाई सुविधा में वृद्धि होती है, पेयजल अन्य कार्य हेतु जल की उपलब्धि और मरु प्रसार का रोक होता है। उपरोक्त सभी इसके जो कथन है वो सही है इंदिरा गांधी नहर परियोजना के लिए। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan में क्षेत्रफल के आधार पर सिंचाई के साधनों में दूसरा स्थान किसका है? तो वो है नहरों का। ए ऑप्शन इसका सही होगा। रेवा बांध व कालीखंड बांध किस जिले में है? रेवा बांध व कालीखंड बांध झालावाड़ जिले में है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। भीमादेह जलदाय योजना से कौन कौन से जिले लाभान्वित हो रहे हैं? तो इसमें हो रहे हैं अजमेर, पाली और राजसमंद। बी ऑप्शन सही होगा। भीमादेह जलदाय योजना में अजमेर, पाली, राजसमंद जिले लाभान्वित है। माही बजाज सागर परियोजना कहाँ स्थापित है? तो बोरखेड़ा बांसवाड़ा में। सी ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थल कहाँ से है? इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थल हरिके बैराज से है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। सिद्धमुख परियोजना नोहर परियोजना से Rajasthan के किस जिलों को लाभ पहुंचता है? तो हनुमानगढ़ और चूरू जिले को सिद्धमुख परियोजना नोहर परियोजना से लाभ मिलता है। डी ऑप्शन इसका सही होगा, चूरू व हनुमानगढ़। राज्य में सर्वाधिक तालाब किस जिले में है? तो भीलवाड़ा जिले में सर्वाधिक तालाब बनाए गए हैं। बिनोता की बावड़ी कहाँ पर है? बिनोता की बावड़ी चित्तौड़गढ़ जिले के बड़ी सादड़ी के पास बिनोता गांव में बिनोता की बावड़ी है। Rajasthan लघु सिंचाई सुधारीकरण परियोजना R A J A M I P किसके सहयोग से संचालित की जा रही है? तो ये जापान अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एजेंसी के द्वारा संचालित की जा रही है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, असंगत को हमें पहचानना है। योजना दी गई है, जल स्रोत दिए गए हैं। आसपुर, डूंगरपुर, सागवाड़ा, सोम, कमला, अम्बा जल स्रोत। उसके बाद में ये सही है, अपनी योजना सेकंड चरण है वो आई जी एन पी के द्वारा ठीक है। बूंदी राजगढ़ परियोजना चंबल ये गलत है। उसके बाद में भीम भीमनी पेयजल परियोजना है वो भीमनी में है, ये सही है। तीन नंबर ऑप्शन गलत है, वो असंगत है, जो सही आंसर होगा। तकली सिंचाई परियोजना का संबंध किस जिले से है? तकली सिंचाई परियोजना का संबंध कोटा जिले से है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। राज्य का सिंचाई प्रबंधन एवं प्रशिक्षण संस्थान I am T I कहाँ स्थित है? तो ये कोटा जिले में है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। राज्य की चौथी बड़ी बांध परियोजना का संबंध किससे है? तो परवन बांध परियोजना से है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अंधकार क्षेत्र किसे कहा जाता है? तो अंधकार क्षेत्र पिचासी प्रतिशत पानी का पुनर्भरण नहीं होने पर उसे अंधकार क्षेत्र बोला जाता है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। Rajasthan में जीवन धारा योजना का संबंध किससे है? तो सिंचाई के लिए कुओं का निर्माण करना Rajasthan में सिंचाई धारा योजना का संबंध है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय उद्योग महासंघ व Rajasthan सरकार के संयुक्त प्रयास से वाटर इंस्टीट्यूट की स्थापना कहाँ की गई थी? तो जयपुर के अंतर्गत की गई थी। बी ऑप्शन इसका सही होगा। सिंचाई सुविधा वाले क्षेत्रों में सृजित सिंचाई क्षमता का अनुकूलन उपयोग कर कृषि उत्पादकता उत्पादन में बढ़ोतरी करने के उद्देश्य से कमांड क्षेत्र विकास कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया था? तो ये उन्नीस सौ चौहत्तर पिचहत्तर में प्रारंभ किया गया था। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अजमेर जिले में जालिया ग्राम में खारी नदी पर निर्मित जिले की सबसे बड़ी बांध परियोजना कौन सी है? तो नारायण सागर बांध परियोजना है जिले की सबसे बड़ी परियोजना अजमेर जिले में। सी ऑप्शन इसका सही होगा, नारायण सागर बांध परियोजना। मानसी वाकल परियोजना में राज्य सरकार एयर हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड का पानी हिस्सा क्रमशः कितना है? तो सत्तर प्रतिशत और तीस प्रतिशत है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, देश के फ्लोराइड प्रभावित गांवों में से Rajasthan में कितने प्रतिशत गांव आते हैं? तो चौवालीस प्रतिशत गांव आते हैं। डी ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर परियोजना में एक जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी का दिन महत्वपूर्ण है क्योंकि इसी दिन है वो मुख्य नहर के अंतिम छोर जीरो पॉइंट मोहनगढ़ जैसलमेर तक पानी प्रवाहित किया गया था। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अक्षय जल वाटर एटीएम का उद्घाटन कहाँ किया गया था? जयपुर जिले के अंतर्गत अक्षय वाटर अक्षय जल वाटर एटीएम का उद्घाटन किया गया था। सी ऑप्शन इसका सही होगा, जयपुर। मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन अभियान के दूसरे चरण की शुरुआत की गई थी तो 9 दिसंबर 2016 को। ए ऑप्शन इसका सही होगा। चंबल परियोजना से राज्य के किन जिलों को सिंचाई सुविधा उपलब्ध हुई है? चंबल परियोजना से राज्य के कोटा, बूंदी और बारां जिले को सिंचाई सुविधा उपलब्ध हुई है। डी ऑप्शन सही होगा, उपरोक्त सभी। अगला जो क्वेश्चन है, यमुना जल सिंचाई परियोजना से लाभान्वित होने वाले राज्य के जिलों का सही युग्म कौन सा है? तो झुंझुनू, चूरू और भरतपुर। बी ऑप्शन इसका सही होगा। भद्रावती नदी की चुली दे परियोजना का संबंध किससे है? तो भद्रावती की चुली दे परियोजना का संबंध करौली से है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। परियोजना व नदी सूची को सुमेलित करना है। परियोजना है उससे संबंधित नदी दी गई है। भीमसागर परियोजना है वो है उजाड़ उजाड़। और सावन भादो परियोजना की बात करें तो सावन भादो परियोजना है ईरू। बांकली की बात करें तो बांकली परियोजना है वो है सुकड़ी नदी पर। और गुड्डा परियोजना की बात करें तो मेजा नदी पर। डी ऑप्शन इसका सही होगा। गुड्डा सिंचाई परियोजना किस जिले में है? तो गुड्डा सिंचाई परियोजना बूंदी जिले में है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। इनमें से कौन सी माध्यम सिंचाई परियोजना नहीं है? तो वो है जाखम परियोजना। डी ऑप्शन इसका सही होगा, जो मध्यम सिंचाई परियोजना नहीं है। बाकी सही परियोजना है मेजा परियोजना है, ये पांचना परियोजना है, ये सभी मध्यम सिंचाई परियोजना है। जाखम परियोजना मध्यम सिंचाई परियोजना नहीं है। दोस्तों क्वेश्चन आपको अच्छे लगे हो तो इस वीडियो को लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर लेना, साथ ही चैनल पर नए हो सब्सक्राइब भी कर लेना। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।